हेलो फ्रेंड्स वेलकम है आपका मेरे चैनल हेल्ट अड्डा 24-7 में फ्रेंड्स हमारे किचन में मौजूद कई ऐसी चीजें हमारी हेल्थ के लिए बहुत ही फायदेमन्द होती हैं शहद उनमें से एक ऐसी ही औशधी है शहद में कई तरह के एंटी आक्सिडेंट्स, कैल्शियम, आईरन, मैगनेशियम, कॉपर, पोटेशियम, मैगनीज और जिंक जैसे कई इंपोर्टेंट पोशक्तत्व होते हैं ये सभी स्वभाविक रूप से आपके डाइट, स्कीन और हेल्थ को पढ़ावा देने के लिए बहुत अच्छे माने जाते हैं यही कारण है कि कई सालों से कई तरह की हेल्थ प्रॉब्लम्स के होम रेमेडीज के तौर पर शहद को इस्तेमाल में लाया जाता है तो चलिए इस वीडियो में जानते हैं शहद के कुछ बहतरीन गुड़ों के बारे में नमबर वन, इस्कीन के कटने, छिलने या जल जाने पर भी शहद का यूज करना बहुत ही बेनिफीसियल है शहद में मौजूद अंटिसेप्टिक गुड जले हुए हिस्से को जल्डे ठीक करते हैं और इस्कीन को इनफेक्शन से भी बचाते हैं नमबर टू, शहद में अंटिबैक्टिरियल और अंटिफंगल गुड होती हैं जो आपके गैस्ट्रो इंस्टेश्टाइनल सिस्टम को बढ़ावा देने के लिए बहुत अच्छे माने जाते हैं शहद को खाने से बैक्टिरिया संक्रमण के कारण होने वाली अपच और पेट दर्द की प्रॉबलम को कम करके पाचन को दुरुस्त करने में हेल्प मिलती हैं शहद एसिड रिफलक्स को कम करने के लिए भी प्रियोग में लाया जाता रहा है इसके लिए एक गिलास गुनगुने पानी में एक चम्मच शहद मिलाकर खाने से आपको बहुत फायदा मिलेगा अगर आपकी खासी कई दिनों से ठीक नहीं हो रही है तो आप शहद का इस्तिमाल करें या खासी से आराम दिलाने की असरदार घरेलू दवा है शहद में मौजूद अंटिबैक्टिरियल गुड इन्फेक्शन को और बढ़ने से रोकते हैं साथ ही ये कफ को पतला करती हैं जिससे कफ आसानी से बाहर निकल जाता है रात में सोने से पहले हलके गुनगुने पानी में एक चम्मच शहद मिलाकर उसे पी हैं या बलगम को पतला करने के साथ साथ सूखी खासी से भी जल्दी आराम दिलाती हैं नमबर फोर शहद में जरूरी अंटियोक्सिडेंट की मात्रा काफी जादा होती हैं इसमें मौजूद अंटियोक्सिडेंट दिल के लिए बहुत ही फायदेमंद होते हैं और दिल से जुड़ी कई तरह की बिमारियों से बचाओ करते हैं इसके अलावा शहद का मुख्य काम बॉड़ी की रोग प्रतिरोधक छमता को बढ़ाना है इम्यूनिटी पावर मजबूत होने से कई तरह की संक्रामक बिमारियों से बचाओ होता है अगर आप कब्ज के मरीज हैं तो समझ लें कि आप कई अन्य बिमारियों को निवता दे रहे हैं पेट से जुड़ी कई प्रॉब्लम्स की जड़ कब्ज ही है शहद सरीर में फ्रक्टोज के अवशोसड को कम करती है इस वजह से आप इसका यूज कब्ज को दूर करने में भी कर सकते हैं कब्ज से आराम दिलाने के अलावा यह ब्लॉटिंग प्रॉब्लम से भी आराम दिलाता है नमबर सिक्स शहद गले की खराश दूर करने के लिए भी बहुत फाइदेमंद है या खासी और सर्दी जुकाम से तो आराम दिलाती ही है साथ ही अगर आपका गला बैठ गया है या गले में खराश है तो भी आप शहद को खाएं तो इससे आपको जल्दी आराम मिलता है तो फ्रेंस थैंक्स फॉर वाच्छिंग माई वीडियो ऐसे ही वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें तो मिलते हैं हम नेश्ट वीडियो में एक न्यू इंफॉर्मिसन के साथ